Hello students, welcome to my YouTube channel GS study point. चलिए छत्तीसगढ़ के इतिहास को कंटिन्यू करते हैं और आज हम जो है छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ का जो स्वतंत्रता आंदोलन में योगदान रहा है, या ये कहें कि छत्तीसगढ़ का जो स्वतंत्रता संघर्ष में जो योगदान रहा है, उसको हम जो है यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपके जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें मेनली जो है छत्तीसगढ़ का जो स्वतंत्रता संघर्ष रहा है वहाँ से जो है काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर हिस्ट्री से 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो कम से कम जो है 10 से 12 क्वेश्चन जो है आपके स्वतंत्रता संघर्ष से ही संबंधित होते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं छत्तीसगढ़ का स्वतंत्रता आंदोलन। तो देखिए उन्नीसवीं शताब्दी में जो भारत में जो है दो ऐसी महत्वपूर्ण घटनाएँ घटी थी, जो थी आपकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जिसने जो है भारतीय लोगों में राष्ट्र राष्ट्र की जो भावना थी, राष्ट्रीय भावना थी, उसको जागृत किया, या ये कहें कि उस टाइम से जो है राष्ट्रवाद का उदय हुआ। दूसरी ये घटना थी कि जो बहुत से ऐसी दमनकारी नीतियाँ बन रही थी अंग्रेजों द्वारा, जो भारतीयों के दमन के लिए बनाई जा रही थी, कुछ ऐसी आर्थिक नीति थी, राजनीतिक नीति थी, ठीक है। तो उसमें जो है एकजुट होकर उसके विरुद्ध जो है लड़ाई किया जा सके और अंग्रेजों को इस चीज़ के लिए सचेत किया जा सके, इसलिए जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, ठीक है। मेनली ये था कि इसमें जो धर्मगत है या जातिगत है उन सब विभेद को मिटा के जो है राष्ट्रीय एकता को जो है भारतीयों में विकसित करना, ठीक है। दूसरी चीज़ ये थी कि जो आर्थिक मुद्दे हैं, ठीक है, राजनीतिक मुद्दे हैं जी, जिसकी वजह से भारतीयों को दिक्कत हो रही थी, अंग्रेजों द्वारा जो नीतियाँ बनाई जा रही थी, तो उसमें जो है शिक्षित वर्ग को एकजुट करना ताकि उसके विरुद्ध लड़ा जा सके, ठीक है। और भविष्य में जो रणनीति, जो कार्यक्रम बनाए गए हैं उसके जो है रूपरेखा को सुनिश्चित किया जा सके, जिस वजह से जो है इस कांग्रेस की स्थापना की गई थी। तो इसमें जो है छत्तीसगढ़ का भी जो है काफ़ी प्रभाव पड़ा, छत्तीसगढ़ में भी जो है इसका काफ़ी प्रभाव पड़ा है। तो उसी चीज़ को हम यहाँ पे देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में इस टाइम पे क्या-क्या हुआ था, कौन से व्यक्ति ऐसे हैं जो छत्तीसगढ़ के जो उस टाइम पे सक्रिय रहे हैं स्वतंत्रता संघर्ष के टाइम पे, कौन सी घटनाएँ जो है छत्तीसगढ़ में घटी थी, तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए, और ये जो है आपका स्वतंत्रता संघर्ष का पहला पार्ट है, ठीक है। इसके बाद जो है तीन से चार वीडियो आएंगे जिसमें जो है आपके स्वतंत्र स्वतंत्रता संघर्ष जो है छत्तीसगढ़ का समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो और इससे पहले भी जो वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं छत्तीसगढ़ के इतिहास पे, तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट पे जाइएगा और वहाँ पे जो है आपका छत्तीसगढ़ स्पेशल करके जो है प्लेलिस्ट बना है, वहाँ से जो है आप उससे पहले के सारे वीडियोस को देख सकते हैं। तो देखिए जो आईएनसी है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, इसकी स्थापना जो है 28 दिसंबर 1850।
को हुई थी। और इसकी जो पहली बैठक थी वो थी गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज बम्बई में हुई थी। ठीक है, पहले ये बैठक जो है पुणे में होने वाली थी, लेकिन वहाँ पे जो है प्लेग फैल जाने की वजह से पुणे से जो है इस बैठक को बम्बई शिफ्ट किया गया। और पहली जो अध्यक्षता की थी कांग्रेस की वो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। और गवर्नर जनरल जो है कौन थे? लॉर्ड डफरिन। देखिए, जब मैंने आपको आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ाया था उसमें मैंने जो है इन चीज़ों को बिल्कुल विस्तार से पढ़ाया हुआ है। और आप जो है वो वीडियो को जो है आप आधुनिक भारत के इतिहास के वीडियो को भी जो है आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब देखते हैं कि जो छत्तीसगढ़ का जो संपर्क है, ठीक है, वो कांग्रेस से कब हुआ था। तो देखिए, जब अठारह सौ नवासी का जो बम्बई अधिवेशन था उस वक्त जो है छत्तीसगढ़ का प्रथम संपर्क जो है कांग्रेस के साथ हुआ था। और ये तो आपको पता है कि बम्बई में हुआ था और इसकी जो अध्यक्षता थी वो किसने की थी? तो विलियम वेडरबर्न ने। ठीक है, पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि छत्तीसगढ़ का जब प्रथम जब संपर्क कांग्रेस से साथ हुआ तो उस टाइम जो है कांग्रेस के अध्यक्ष कौन रहे थे? ठीक है, तो विलियम वेडरबर्न। ठीक है, दूसरी चीज इस अधिवेशन की खास बात ये रही थी कि इसमें जो है 21 वर्षीय मताधिकार को पारित किया गया था। मतलब ये कि 21 वर्ष का अगर कोई व्यक्ति है तो वो जो है मत दे सकता है। बाद में ये घटा के जो है 18 वर्ष किया गया था। ठीक है, छत्तीसगढ़ का कांग्रेस का प्रथम संपर्क जो है इसी में हुआ था, बम्बई अधिवेशन में। और इस अधिवेशन में जो है छत्तीसगढ़ से भाग लेने वाले व्यक्ति कौन-कौन से थे? तो एक व्यक्ति थे आपके वामन राव लाखे, सी एम ठक्कर, माधवराव सप्रे और रामदयाल तिवारी। ये चार जो है इनका नाम आपको याद रखना है, इन चार व्यक्तियों का। ये जो है स्वतंत्रता संघर्ष में काफी सक्रिय रहे हैं, तो बार-बार जो है इनका नाम आपके सामने आएगा। ठीक है, तो इस टाइम पे जो है ये चार व्यक्ति जो है इस अधिवेशन में भाग लिए थे। दूसरी चीज यहाँ पे अठारह सौ इक्यानवे में जो है नागपुर का अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, तो इसकी अध्यक्षता जो है की किसने थी? आनंद चार्लू ने। ठीक है, तो यहाँ भी जो है छत्तीसगढ़ से कुछ व्यक्ति गए थे जो इस टाइम यहाँ पे इस अधिवेशन में भाग लिया था। पहले सीएम ठक्कर, रामदयाल तिवारी, ठीक है, वामन राव लाखे, बद्रीनाथ साव और माधव सप्रे। ठीक है, तो ये चार तो वही हैं जो पहले अधिवेशन में गए थे। उसके बाद एक व्यक्ति और रहे हैं बद्रीनाथ साव, जो नागपुर अधिवेशन में गए थे। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं कि समाज जो राष्ट्रीय भावना को जागृत करने के लिए, ठीक है, ताकि लोगों में जो है राष्ट्रीय भावना जागृत हो सके और वो जो है स्वतंत्रता संघर्ष में जो है सक्रिय बने रहे, जिसके लिए जो है बहुत से सामाजिक संगठन और संस्थाओं की भी स्थापना की गई थी। ठीक है, और ये छत्तीसगढ़ में भी हुई थी। तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से, तो याद रखिएगा। तो पहले बिलासपुर से देखते हैं, बिलासपुर में कौन-कौन सी जो संस्था संगठन जो राष्ट्रीय भावना को जागृत करने के लिए बनी थी। एक था आपका रीडिंग क्लब बना था, ठीक है, बिलासपुर में की संस्था थी। दूसरी बुद्धि प्रकाश सभा थी। तीसरी जो है बंगाल नागपुर रेलवे इंस्टीट्यूट था और बाल समाज पुस्तकालय जिनकी स्थापना जो है यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव ने की थी, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, नाम इससे पूछा जाता है किसके द्वारा की थी, इसमें आपको नाम नहीं पूछा जाएगा, दे दिया जाता है कि बिलासपुर में कौन कौन सी संस्था जो है स्वतंत्रता संघर्ष के टाइम पे खोली गई थी, ठीक है। एक याद रखिएगा सेवा समिति, ये भी जो है बिलासपुर की ही संस्था थी और इसकी जो स्थापना करी थी वो थे ठाकुर छेदीलाल। रायपुर जिले से देख लेते हैं रायपुर जिले में कौन कौन सी संस्था स्थापित की गई थी। तो एक तो लाइब्रेरी एंड साइंटिफिक एसोसिएशन, दूसरा आपका पीपुल्स टीचर एसोसिएशन की स्थापना की गई थी और मालिनी रीडिंग क्लब की रायपुर। या ध्यान रखिए, कंफ्यूज नहीं होना, रीडिंग क्लब की स्थापना बिलासपुर में हुई थी और मालिनी रीडिंग क्लब की स्थापना जो है रायपुर जिले में की गई थी, ठीक है। राजिम से दो याद रखिएगा, कवि समाज की और समित्र मंडल। समित्र मंडल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ध्यान रखिएगा सुंदरलाल शर्मा द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी और ये राजिम में की गई थी। राजनांदगांव में 1909 में जो है सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना की गई थी ठाकुर प्यारेलाल सिंह के द्वारा, ठीक है। ये भी जो है राष्ट्रीय भावना को जागृत करने के लिए था। साथ ही साथ राष्ट्रीय चेतना के विकास के लिए जो है पत्र पत्रिकाएं भी प्रकाशित की गई थी। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो बहुत एग्जाम में पूछे गए हैं वो है छत्तीसगढ़ मित्र, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ मित्र जो है 1900 में प्रकाशित हुई थी, किनके द्वारा? माधवराव सप्रे के द्वारा। इन्होंने जो है कुछ पुस्तकें लिखी थी, 1907 में ये लिखी थी और एक हिंदी ग्रंथ प्रकाशन मंडली भी लिखी थी, ठीक है। जो तिलक की जो केसरी मराठा बुक थी उसी का ये जो है हिंदी वर्जन था हिंद केसरी, जो माधवराव सप्रे ने लिखी थी, ठीक है। और छत्तीसगढ़ मित्र भी माधवराव सप्रे के द्वारा लिखी गई थी और ये जो है एक मासिक पत्रिका थी जो बिलासपुर में जो पेंड्रा रोड से जो है निकाली जाती थी ये पत्रिका। और ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़ का प्रथम समाचार पत्र छत्तीसगढ़ मित्र है। बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि छत्तीसगढ़ का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है, तो छत्तीसगढ़ मित्र जो 1900 में जारी हुई थी। और छत्तीसगढ़ में पत्रिका के जनक जो है किनको कहा जाता है, तो माधवराव सप्रे को ही कहा जाता है। तीसरी चीज याद रखिएगा, इनके सहयोगी कौन रहे जब छत्तीसगढ़ मित्र को प्रकाशित हुआ था तो माधवराव सप्रे द्वारा प्रकाशित किया गया था, लेकिन इनका साथ किन्होंने दिया था इसको प्रकाशन में, तो वामन राव लाखे और रामराव चिंचोलकर ने जो है इनका साथ दिया था। कुछ और पत्रिका देख लेते हैं, इनके लेखक देख लेते हैं जहां से पूछे जाते हैं क्वेश्चन।
एक जेल पत्रिका याद रखिएगा, सुंदरलाल शर्मा द्वारा प्रकाशित की गई थी, ठीक है। दूसरा विकास याद रखिएगा, ये देखिए विकास और उत्थान है, ये जो है रायपुर और बिलासपुर के जो जिला परिषद है वहाँ से ये जो है प्रकाशित की जाती थी, ठीक है। तो विकास जो है बिलासपुर परिषद से और उत्थान जो है रायपुर परिषद से। एक याद रखिएगा अरुणोदय, ये ठाकुर प्यारेलाल द्वारा जारी की जाती थी और कान्यकुब्ज ये जो है पंडित रविशंकर शुक्ल की पत्रिका थी। आगे ध्यान, आगे देखते हैं बंग भंग आंदोलन। देखिए बंग भंग आंदोलन क्या था कि 1905 में जो है अंग्रेजों द्वारा, ठीक है, उस टाइम जो है वायसराय थे बंगाल के जो है लॉर्ड कर्जन, ठीक है, उनके द्वारा ये घोषणा की गई थी कि जो बंगाल का विभाजन कर दिया जाएगा। और बंगाल का विभाजन का पीछे इन्होंने रीज़न दिया कि प्रशासनिक गतिविधियाँ करने के लिए, ठीक है, इस बहुत दिक्कत आ रही है, ठीक है, तो उसको आसान बनाया जा सके तो प्रशासनिक सुविधा के लिए हम जो है बंगाल का जो है विभाजन कर रहे हैं, ये उनका कारण था। लेकिन मेन सबसे अघोषित कारण रहा जिसके बारे में बताया नहीं गया था कि बंगाल जो है राष्ट्रवाद का बहुत बड़ा जो है एक केंद्र बन गया था। जितनी भी ऐसी गतिविधियाँ होती थी राष्ट्र के लिए, जितनी भी गतिविधियाँ होती थी, क्रांतिकारी गतिविधियाँ हो रही थी, वो सारी गतिविधियाँ बंगाल से ही हो रही थी। तो उन सारी गतिविधियों को दबाने के लिए, ठीक है, और राष्ट्रवाद की भावना जो है ज़्यादा फैल ना सके, इस वजह से जो है बंगाल का विभाजन किया जा रहा था। लेकिन इन्होंने जो है ऊपर से ही बोल दिया कि हम जो है प्रशासनिक सुविधा के लिए जो है बंगाल का विभाजन कर रहे हैं। तो इसके लिए जब बंगाल का विभाजन हुआ तो उस, उसके लिए जो है कि बंगाल का विभाजन ना किया जाए, इसलिए जो है बंग भंग आंदोलन चलाया गया। इसी को स्वदेशी आंदोलन कहते हैं। इनके लिए क्या था कि इसके लिए हम किस तरह से करेंगे कि जितनी भी विदेशी वस्तुएँ हैं उनका हम बहिष्कार करेंगे और स्वदेशी वस्तुओं को हम बढ़ावा देंगे, ठीक है। इसलिए जो है ये आंदोलन चलाया गया था और इसीलिए इसको स्वदेशी आंदोलन भी कहा गया था कि किसी भी तरीके से हम जो है अंग्रेजों की जो है वस्तुओं का या विदेशी वस्तुओं का उपयोग नहीं करेंगे, ठीक है। तो 1905 में जो बंगाल विभाजन जो है लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था। और इस जो बंग भंग आंदोलन में जो है बिलासपुर से सक्रिय रहे थे वो थे ताराचंद, ठीक है। इन्होंने जो है इस आंदोलन में साथ दिया था। आगे देखिए इस टाइम पे जो है रायपुर में एक कांग्रेस की शाखा खुली थी कि हर जगह जो है कोई बड़ी संस्था होती है तो एक छोटी शाखाएँ खुलती, राज्य लेवल पे है, लोकल लेवल पे है, तो उसकी शाखा खोली जाती है। तो रायपुर में जो है पहली शाखा खोली गई थी जो है 1906 में, ठीक है। और ये जो रायपुर की जो शाखा किसके द्वारा खोली गई थी कांग्रेस की, तो वो था सीएम ठक्कर के द्वारा ये खोली गई थी, ठीक है। और इस टाइम पे याद रखिएगा पंडित सुंदरलाल शर्मा का जो है प्रवेश, ठीक है, पहली बार जब कांग्रेस से संपर्क पंडित सुंदरलाल शर्मा का हुआ था रायपुर की कांग्रेस शाखा में, ठीक है। और ये इनका भी नाम काफ़ी मतलब स्वतंत्रता संघर्ष में एक महान व्यक्ति के रूप में जाना जाता है, महान व्यक्तित्व के रूप में जाना जाता है। तो इससे भी काफ़ी क्वेश्चन पूछते, पूछे जाते हैं। तो आगे हम जो है जब विभिन्न आंदोलनों को देखेंगे तो इनको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब देखिए प्रथम प्रांतीय राजनैतिक सम्मेलन, ठीक है, प्रांतों में जो है सम्मेलन कराए जाते थे तो कांग्रेस के द्वारा तो पहला जो प्रांतीय राजनीतिक सम्मेलन हुआ था वो नागपुर में हुआ था 1905 में, ठीक है। और दूसरा जो हुआ था वो जबलपुर में हुआ था 1906 में। अब जब 1907 आया तो प्रांतीय सम्मेलन तीसरा जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो रायपुर में। तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, तीसरा प्रांतीय राजनीतिक सम्मेलन 29 मार्च 1907 में जो है रायपुर में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता जो है केलकर ने की थी। और यहाँ के जितने सदस्य हैं, अध्यक्ष हैं, उनके स्वागत के लिए जो है कौन थे? तो हरि सिंह गौर। तो स्वागताध्यक्ष कौन रहे हैं? तो हरि सिंह गौर, ठीक है। यहाँ पे जब ये आ, सम्मेलन हुआ था तो एक गरम दल के एक नेता थे दादा साहब खापड़े, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि अगर हम इस सम्मेलन के शुभारंभ कर रहे हैं तो हमें सबसे पहले जो है वंदे मातरम जो है गाना चाहिए, ऐसा प्रस्ताव जो है दादा भाई दादा साहब खापड़े द्वारा रखा गया था, ठीक है। लेकिन इसको जो है यहाँ पे सम्मेलन में जो है मना कर दिया गया कि हम नहीं गाएंगे, ठीक है। लेकिन बाद में जब रविंद्रनाथ टैगोर ने मनाया इनको, तब जो है वंदे मातरम जो है गीत के साथ जो है ये सम्मेलन स्टार्ट किया गया। लेकिन तब तक जो है दादा साहब खापड़े जो है सम्मेलन को छोड़ के जा चुके थे नाराज होकर, ठीक है। आगे देखिए कांग्रेस का सूरत अधिवेशन। तो देखिए जब आंदोलन चलाए जा रहे थे तो कांग्रेस में जो कांग्रेस के जो नेता हैं उनमें जो है फूट पड़ गई। एक दल कुछ और कह रहा था, एक दल कुछ और कह रहा था, ठीक है। तो उनमें जो है वैचारिक मतभेद हो गए, जिसकी वजह से जो है कांग्रेस का जो है सूरत अधिवेशन हुआ। और इसमें जो है दो दल बने, एक नरम दल और एक गरम दल, ठीक है। तो इसको हम देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में कौन-कौन से नेता हैं जो गरम दल के रहे हैं और नरम दल के रहे हैं, क्योंकि यहाँ से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कांग्रेस का सूरत अधिवेशन 1907 में हुआ था और अध्यक्ष रहे थे रास बिहारी घोष इसकी। और छत्तीसगढ़ से भाग लेने वाले व्यक्ति जो थे सूरत अधिवेशन में वो थे आपके पंडित सुंदरलाल शर्मा, शिवराम मुंजे और नारायण राव मेघावले, ठीक है। ये जो है सूरत अधिवेशन में भाग लेने वाले व्यक्ति थे। अब छत्तीसगढ़ में जो है जब नरम दल और गरम दल में दो भागों में जब कांग्रेस बट गया था तो कौन-कौन से ऐसे नेता रहे छत्तीसगढ़ के जो नरम दल में शामिल थे? तो एक थे हरि सिंह गौर, ठीक है, जिन्होंने स्वागताध्यक्ष के रूप में जो है रायपुर सम्मेलन में जो है स्वागत किया था। दूसरा जो देवेंद्र नाथ चौधरी थे, तीसरे जो सीएम ठक्कर थे और शिवराज शिवराम मुंजे और केलकर, ठीक है, ये जो है नरम दल के रहे। गरम दल के एक तो आपने देख लिया दादा साहब खापड़े थे, दूसरा देखिए पंडित रविशंकर शुक्ल थे, पंडित सुंदरलाल शर्मा रहे, फिर वामन राव लाखे रहे, हनुमान सिंह, लक्ष्मण राव उदगीरकर, ई राघवेंद्र राव, दादा साहब खापड़े, माधव राव सप्रे और छेदीलाल, ठीक है, ये जो है गरम दल के नेता रहे। देखिए सारे आप बार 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 नाम पढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको याद हो जाएगी और नाम आपको याद रखना ही है, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो में हम जो है आगे जो आंदोलन हुए, होम रूल था, रोलेट एक्ट और जलियांवाला बाग हत्याकांड था, खिलाफत आंदोलन थे, ठीक है, तो उनमें जो है छत्तीसगढ़ के क्या-क्या योगदान रहे हैं उन सारी चीज़ों को आगे डिस्कस करेंगे। तो thank you, thank you for watching.